नमस्कार, safalta class के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। UPSSSC लेखपाल के लिए ग्रामीण परिवेश की जो क्लासेस हैं, safalta classes पर हर रोज़ आपको मिली रही होंगी। शाम साढ़े चार बजे हर रोज़ एक लाइव क्लास होती है जहाँ पर आप सभी जुड़ते भी हैं। उसी क्लास को आज लाइव इंटरेक्शन ना करके एक अलग से मैंने कुछ सोचा है कि आपको क्यों ना कुछ अलग से चीज़ें प्रोवाइड कराई जाएँ। इस जो कुछ आज हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में, इस सेशन में हम जो कुछ भी पढ़ेंगे उसके इर्द गिर्द जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं उसे हम आगे आने वाली किसी लाइव इंटरेक्शन क्लासेस में ले लेंगे। आज हम जो हमारे महत्वपूर्ण कुछ टॉपिक हैं, कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, उन्हें थोड़ा सा निपटाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मेरा ये विश्वास है, मेरा ये मानना है कि हमें एग्जाम में वही चीज़ें पढ़नी चाहिए जो एग्जाम के लिए रिलेटेड हों, एग्जाम के लिए रिलेवेंट हों। बेकार की चीज़ें हम पढ़ते रहेंगे उससे हमें कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। पढ़ने को तो बहुत कुछ है। अब ग्रामीण परिवेश के नाम पर आप ग्रामीण का कुछ भी पढ़िए, वो आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है। सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद वो चीज़ है कि आप वो चीज़ें पढ़िए जो आपके एग्जाम में आ सकती हैं। तो उसी दृष्टि से, उसी परिदृश्य से अगर देखा जाए तो मैं आज कुछ चीज़ें लेकर आया हूँ आपके लिए, जो मेरा विश्वास है या मेरा मानना है कि आप इससे रिलेटेड एक या दो प्रश्न, चार प्रश्न, पांच प्रश्न अपने आगे वा-, आने वाले एग्जाम में देखेंगे। तो आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक है मेरा कृषि, फसलों से रिलेटेड टॉपिक है और फसलों से संबंधित जो भी चीज़ें हैं, थोड़ी थोड़ी चीज़ें आज हम देखने की कोशिश करेंगे कि कृषि का भारत में क्या योगदान है और क्या क्या कौन कौन सी फसलें हैं और कौन कौन सी फसलें कब कब होती हैं। फसलों से संबंधित कुछ चीज़ें हैं। वैसे तो फसलों वाला एक बहुत बड़ा चैप्टर है अपने आप में, लेखपाल के लिए देखा जाए तो ग्रामीण परिवेश के, के दृष्टि से देखा जाए तो एक बड़ा चैप्टर है अपने आप में, लेकिन इसे हम दो तीन वीडियो में निपटाएंगे। थोड़ा कुछ आज करेंगे, थोड़ा कुछ आगे आने वाली किसी वीडियो में करेंगे और लाइव क्लासेस में तो हम हर रोज़ मिलते ही हैं, वहाँ पर हम इससे संबंधित जितने भी प्रश्न बन सकते हैं वो सभी करते हैं। तो बिना किसी देरी के मैं शुरू कर देता हूं। जैसा कि आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर, कृषि के बारे में बात हो रही है। कृषि यानी एग्रीकल्चर। कृषि यह विज्ञान की वह शाखा है जो खेती, अन्न उपजाना तथा उसके रख रखाव के विषय में अध्ययन करती है, यानी एग्रीकल्चर। यहाँ अगर सीधी सीधी बात हो रही है तो एग्रीकल्चर की हो रही है कि एग्रीकल्चर बेसिकली होता क्या है। तो एग्रीकल्चर बेसिकली विज्ञान की वह शाखा होती है, साइंस की वह ब्रांच होती है जहाँ अन्न को उपजाना, अन्न जो हम खाते पीते हैं, खाते हैं, गेहूं हो गया, जौ हो गया, ये हम खाते हैं, तो इसे उपजाना तथा उसके रख रखाव से संबंधित जितनी भी चीज़ें हैं उन सबका अध्ययन करना, वही एग्रीकल्चर कहलाता है। ठीक, अगर हम भारत के परिदृश्य से देखें तो भारत का कितना भूभाग, अब आपके लिए क्या महत्वपूर्ण है, ये मैंने पूरी स्टोरी तो आपको बता दी कि कृषि होता क्या है, लेकिन आपके लिए, आपके एग्जाम के लिए क्या महत्वपूर्ण है, आपके एग्जाम के लिए जो महत्वपूर्ण है वो कि भारत का कितना भूभाग, भारत का कितना प्रतिशत भूभाग कृषि में संलग्न है, या भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर कृषि होती है। तो अगर हम इंडिया का लैंड एरिया देखें कि इंडिया का कितना लैंड एरिया है जहाँ पर खेती होती है, तो लगभग पचास प्रतिशत। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि भारत का जो भूभाग है ना, भूभाग, तो भारत के भूभाग कितना एरिया इसमें लिप्त है? लगभग पचास प्रतिशत, इक्यावन प्रतिशत के आसपास है वैसे, वैसे तो, लेकिन पचास इक्यावन आसपास ही है कहीं ना कहीं। तो पचास इक्यावन प्रतिशत के आसपास भारत का ऐसा एरिया है, इक्यावन भी चलो लिख ही लो, ऐसा एरिया है भारत का लैंड एरिया जो कृषि में लिप्त है, जहां पर कृषि होती है। समझ रहे हैं ना अब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? भारत का जो भूभाग है, जो लैंड एरिया है, उसका इक्यावन प्रतिशत कृषि में संलग्न है, उस पर कृषि होती है, ठीक है। बाकी क्या, बाकी बचा उनचास परसेंट, उनचास परसेंट उस पर अन्य चीजें हैं, ठीक है। वही अगर हम इसमें ये देखें कि भारत की जो एग्रीकल्चर है तो उसका जीडीपी में क्या योगदान है, जो इंडिया की जीडीपी है उसमें क्या योगदान है, तो देखो ये घटता बढ़ता रहता है। आ, दो हज़ार अठारह और उन्नीस के आसपास जीडीपी का, जीडीपी में जो कृषि का योगदान था वो लगभग सत्रह से अठारह प्रतिशत था। कब? अठारह उन्नीस में, दो हज़ार अठारह उन्नीस में। लेकिन किंतु परंतु भैया बीस, दो हज़ार बीस इक्कीस के आसपास, दो हज़ार बीस इक्कीस के आसपास इसका योगदान बढ़ा है और लगभग अब ये बीस प्रतिशत हो गया है। यानी कृषि का कंट्रीब्यूशन, कृषि का योगदान भारत की जीडीपी में लगभग 2020 में आके, 21 में आके लगभग 20 प्रतिशत हो गया है। वही अगर हम पुराना देखें ना, जब हम आज़ाद हुए थे, जब भारत, भारत आज़ाद हुआ था, उस समय, उस समय भारत, अ, जीडीपी, अ, जीडीपी में कृषि का, मैं यहाँ पे लिखता हूँ ना, उन्नीस सौ इक्यावन में लगभग लगभग, अ, इक्यावन बावन प्रतिशत जीडीपी में कृषि का योगदान था। आज देखिए गिरते गिरते एग्रीकल्चर, कृषि की स्थिति कहाँ आ गई है कि जीडीपी में इसका कितना कंट्रीब्यूशन कम हो गया है। बहुत सारी परिस्थितियाँ हैं कम होने के, अब ये चीज़ें अच्छी हैं या बुरी हैं इस पर कभी फिर चर्चा करेंगे डिटेल से, लेकिन आज हमारे लिए क्या क्या जरूरी हो सकता है वो हम पढ़ ले रहे हैं। तो अभी तक हमने देखा कि भारत का लगभग पचास प्रतिशत भूभाग, पचास प्रतिशत लैंड एरिया कृषि में संलग्न है, कृषि में एंगेज है, एग्रीकल्चर में एंगेज है। वहीं अगर जीडीपी में इसका योगदान देखा जाए तो 2020-21 में लगभग 20% एग्रीकल्चर का कंट्रीब्यूशन, कृषि का योगदान भारत की जीडीपी में है। ठीक है, यहाँ तक चीजें क्लियर हैं। आगे देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। आगे जो हमारे लिए चीजें हैं वो थोड़ा देखो बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं। अब फसलों के बारे में पढ़ रहे हैं, कृषि के बारे में पढ़ रहे हैं, तो भारत की कृषि के बारे में देख लेते हैं। भारत की जो फसल ऋतुएं हैं वो मुख्यतः तीन ही हैं। भारत में तीन तरह की फसलें ही पैदा की जाती हैं, जायद फसल, खरीफ फसल और रबी फसल। ठीक है, जायद फसल, खरीफ फसल और रबी फसल। यहाँ पर थोड़ा उल्टा है लेकिन मैं तो आपको सही से बताता हूँ। देखो, सबसे पहली फसल जो मानी जाती है किसान के लिए वो खरीफ फसल मानी जाती है। खरीफ फसल, खरीफ फसल सबसे पहली फसल होती है। जैसा कि हर रोज मैं वीडियो यूट्यूब पर जो लाइव क्लासेस हमारी होती हैं उनमें चर्चा करता हूँ कि खरीफ फसल को पहली फसल क्यों मानते हैं। खरीफ फसल को पहली फसल इसलिए मानते हैं क्योंकि ये जो खरीफ फसल होती है ये मानसून फसल होती है। मानसून यानी जुलाई अगस्त के समय पर बोई जाती है ये, और जुलाई अगस्त के समय ही बारिश ज़्यादा होती है। और एक जुलाई से ही, एक जुलाई से इसकी चर्चा कई एक बार हुई है, एक जुलाई से ही कृषि वर्ष शुरू होता है। तो जिस समय से कृषि वर्ष शुरू हो जाता होता है तो उस समय अब वर्ष के पहली बार जो साल की शुरुआत में जो चीज़ हो रही है तो उस साल की तो सबसे पहली चीज़ वही है ना। तो इसीलिए खरीफ फसल कृषि वर्ष के शुरुआत में ही होती है, पहली फसल यही होती है, इसीलिए इसे पहली फसल भी बोलते हैं, ऐसा मान लीजिए। वही अगर हम इसकी बात करें खरीफ फसल में कौन कौन सी फसलें आती हैं, देखो इसमें थोड़ा लिखा भी है कि खरीफ फसल की जो बुआई होती है वो जून जुलाई में होती है, जून जुलाई या अगस्त में भी होती है। ये मानसून पर डिपेंड करता है क्योंकि ये मानसून फसल है। और इसकी जो कटाई होती है वो सितंबर अक्टूबर तक होती है, नवंबर तक भी होती है, अक्टूबर तक मान लीजिए आप, अक्टूबर तक होती है। जैसे आपने देखा होगा धान हो गया, लिखा भी यहाँ पर, मैं थोड़ा इरेज करता हूँ तब थोड़ा सा आपको दिखेगा। इसकी अगर हम बात करें इसमें आता क्या क्या है, तो इसमें देखो बाजरा हो गया, मक्का, तिल, ये सभी इसके अंदर आने वाली फसलें हैं, ठीक है। जैसे धान, सबसे पहले तो धान, ये मुख्य तो धान ही है इसका। बाजरा भी इसी समय होता है, तिल, तिलहन, तिल देखे होंगे, मक्का भी इसी में होता है, उड़द, उड़द भी, उड़द भी हाँ इसमें होता है, उड़द कहीं कहीं जायद फसल में भी होता है, तो कंफ्यूज मत होना। अब तो क्रॉप का किसो चक्र ना बदलता रहता है, हाइब्रिड हाइब्रिड क्रॉप्स आ गई हैं, संकरण बीज आ गए हैं, तो उसका ना चक्र तो चक्र तो वही है, लेकिन वो ना उनका टाइम भी, जैसे देखा होगा आपने कि जो जायद में जो फसलें होती हैं, जैसे तरबूज, खरबूज, खीरा, ककड़ी, ये तो आपको ना अब हर समय मिल जाएंगी। अब तो खीरा ताज़ा आपको हमेशा हर मौसम में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, वही दूसरी फसल जो होती है ना वो रबी फसल होती है, और रबी फसल ये अक्टूबर और नवंबर के समय बोई जाती है, और इसकी जो कटाई होती है वो मार्च और अप्रैल के महीने में होती है। समझ रहे हैं ना बात को। ये जो रबी फसल होती है ये अक्टूबर और नवंबर महीने सब के समय बोई जाती है, और इसकी जो कटाई यानी इसकी जो हार्वेस्टिंग होती है वो मार्च और अप्रैल के समय पर जाके होती है। अगर इसमें देखा जाए इसमें कौन कौन सी फसलें आती हैं, तो प्यारे मित्रों गेहूं हो गया, जौ हो गया, मटर, सरसों, मसूर, चना, ये सभी रबी फसल हैं, ठीक। चलो अब आते हैं जायद पर। वही अगर जायद की बात करें तो जायद सबसे अंत में आने वाली फसल होती है, इसमें सबसे पहले है तो कोई बात नहीं, मैं आपको बता देता हूँ जायद सबसे अंत में आने वाली फसल है, क्योंकि जब रबी फसल के बाद जब खेत खाली हो जाते हैं तो उस समय गेहूं की हार्वेस्टिंग हो जाती है, तो उस समय इस फसल को लगाया जाता है। इसमें सबसे ज़्यादा क्या क्या है, जैसे उड़द हो गया, लेकिन आपने देखा होगा उड़द दूसरे उसमें भी है, खरीफ में भी है, तो ये मैंने बताया ना, ये होता रहता है। मूंग है, मूंग तो बहुत होती है इस समय, मूंग हो गया, लौकी हो गया, खीरा हो गया, ककड़ी हो गया, तरबूज, खरबूज, जो भी आप तरबूज खरबूज खाते हैं वो सभी जायद फसल हैं। कौन सी फसल है? जायद फसल है। मैं एक बार साफ करके ना फिर आपको फिर से समझाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि ना आपने देख नहीं रहा होगा ये फिर से। आ, मुझे आशा है कि आपको समझ में आ ही रहा होगा, इसमें इतना कुछ कॉम्प्लिकेशन है नहीं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बस सीधा सीधा है कि जायद फसल में क्या क्या होता है और खरीफ फसल में क्या होता है, रबी फसल में कौन कौन सी फसलें होती हैं, ठीक है। तो बस यही चीज़ें हैं इसमें।
फसलें समझ में आई होंगी, अगर ना भी समझ में आई हो तो मुझे एक बार कमेंट में ज़रूर बता देना। आगे आने वाली किसी लाइव क्लासेस में हम बिल्कुल ले लेंगे इसे, क्योंकि इस पर तो हम रोज़ चर्चा करते ही हैं, है ना। चलिए आगे देखते हैं, आगे हमारे पास क्या है। अब जो फसलें हैं उनके बारे में थोड़ा थोड़ा समझ लेते हैं, फिर तत्पश्चात थोड़ा आगे बढ़ेंगे, कुछ अलग चीज़ें देखेंगे। अगर हम गेहूं की बात करें तो ये जो गेहूं होता है ये रबी फसल का है, पता है ना आपको, रबी फसल है, है ना। अगर मैं यहाँ ब्रैकेट में लिख दूं गेहूं किस कौन सी फसल ऋतु है, तो रबी का है, जो रबी फसल ऋतु है उसी में आता है गेहूं। यह शीतोष्ण जलवायु, शीतोष्ण माने विंटर, ठीक है, विंटर। मैं पेन का कलर चेंज करता हूँ, है ना, तब अच्छा लगेगा, थोड़ा रेड करता है। तो अगर शीतोष्ण मतलब विंटर, ये विंटर क्रॉप है, जो रबी रबी की जितनी भी फसलें होती हैं वो सभी विंटर क्रॉप्स होती हैं, तो गेहूं भी उसी में आता है। इसलिए गेहूं के समय जितनी सर्दी ज़्यादा पड़ती है उतना ही ज़्यादा फायदेमंद होता है गेहूं के लिए। अगर ये आप ये समझ के चलिए कि गेहूं लगने के एक महीने बाद और अगर सर्दी ना पड़े, धूप उतनी ही पड़ रही है, मतलब चहचहाती हुई धूप निकल रही है, तो ये गेहूं के लिए बहुत नुकसान होता है, फायदेमंद नहीं होता है। जितना कोहरा पड़ेगा, धूप कम निकलेगी, जितनी सर्दी ज़्यादा होगी, ये गेहूं के लिए उतना ही ज़्यादा फायदेमंद होगा, ठीक है। आ, कब लगाया जाता है ये, आप मान के चलिए अक्टूबर, अक्टूबर और नवंबर के महीने में लगाया जाता है, इसकी बुआई होती है। अगर वहीं गेहूं उत्पादन की बात करें तो गेहूं उत्पादन में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर आता है। वहीं अगर देश की बात करें तो देश चीन पहले स्थान पर आता है, लेकिन भारत दूसरे स्थान पर है गेहूं उत्पादन में। पहले स्थान पर चीन है, दूसरे स्थान पर भारत है। याद रखिएगा, पहले स्थान पर चीन है, जो कि लगभग 192.8 metric million metric ton million metric ton के आसपास उसका उत्पादन है गेहूं में, चीन में गेहूं का। दूसरे स्थान पर आता है भारत गेहूं उत्पादन में। लेकिन भारत में अगर हम राज्यों की बात करें तो राज्यों में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है गेहूं उत्पादन में। वही रखरखाव में या प्रति हेक्टेयर के अगर उस हिसाब से देखा जाए तो उसमें पंजाब पहले दूसरे पहले स्थान पर आता है, जैसा कि यहाँ से क्रम से लिखा भी है। भारत में गेहूं उत्पादन में राज्य जो है सबसे पहले उत्तर प्रदेश, उसके बाद पंजाब, फिर हरियाणा है, ठीक। भारत विश्व का लगभग 12% गेहूं उत्पादित करता है और इसी साथ ये दूसरे स्थान पर है। वही चाइना पहले स्थान पर है, जैसे कि मैं अभी चर्चा कर चुका हूँ, चीन पहले स्थान पर है, ठीक है। और भारत पहले स्थान पर किसमें, दूध उत्पादन में भारत पहले स्थान पर है, दूध उत्पादन में, हाँ दूध उत्पादन में, मिल्क प्रोडक्शन में इंडिया पहले नंबर पर है, ठीक। गेहूं की थोड़ी और चीज़ें देख लेते हैं, खाना रोटी तो हम रोज़ खाते हैं ना गेहूं की, तो उसके बारे में थोड़ा और कुछ देख लेते हैं। गेहूं में 12%, कहीं की 13% भी लिखा होता है, 12 या 13% प्रोटीन पाया जाता है। वही लगभग मैं यहाँ लिखता हूँ जगह यहाँ, ठीक है, लगभग 60 से 70% तक या 65 से 70% तक कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है।
गेहूं में साठ से सत्तर प्रतिशत तक या पैंसठ से सत्तर प्रतिशत तक कार्बोहाइड्रेट भी पाया जाता है। सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट ही पाया जाता है। पंद्रह बारह प्रतिशत या तेरह प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है। देश के कुल पंद्रह प्रतिशत भाग पर गेहूं की कृषि की जाती है। कुल कितने पर? पंद्रह प्रतिशत भाग पर। भारत का पूरा अगर एग्रीकल्चर पूरा एरिया देखा जाए तो उसमें पंद्रह प्रतिशत भाग पर कृषि की जाती है। ठीक है, देखते हैं अगली फसल हमारी क्या है। गेहूं के बारे में आप समझे होंगे, जो मोटा माटी जानकारियां हैं वो मैं देते चलता हूं आपको, और डिटेल से चीज़ें तो हम लाइव क्लासेस में करते ही हैं। ठीक है, क्योंकि आ, ये मुझे लग रहा था कि एक वीडियो में ऐसी दूं आपको कि जो जितनी फसलें हैं, आज कमेंट भी आया था कि सर एक वीडियो में क्रॉप को कवर करिए, जितनी भी फसलें हैं वो कवर करिए, तो उन सबका ध्यान रखते हुए मैंने आज फसलों को ही लिया है, क्रॉप को ही लिया है। ठीक है, आइए अगली जो फसल है वो है भैया चावल। चावल के बारे में थोड़ा समझते हैं। चावल जो है ये उष्ण कटिबंधीय है। उष्णकटिबंधीय मतलब मानसून वाला फसल है, ये मानसून फसल है, यानी इसे किसकी ज़्यादा ज़रूरत होती है? इसे बारिश यानी पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है, ज़रूरत होती है। जितना ज़्यादा पानी मिलेगा इसे, ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, एक मीडियम पानी होना चाहिए। ठीक है, और उसके साथ साथ सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है उष्णकटिबंधीय, मतलब पानी तो यानी पानी तो होना ही चाहिए। ऐसे बोल सकते हैं कि इसे ना टेम्परेचर की भी ज़्यादा ज़रूरत होती है। जैसे कि अभी हमने देखा था कि गेहूं को टेम्परेचर की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन इसे टेम्परेचर की भी ज़रूरत होती है, तापमान की भी ज़रूरत होती है। सर्दी के जहाँ पर सर्दी ज़्यादा होती है ना, वहाँ पर चावल या धान नहीं हो पाता है। इसके लिए इसे टेम्परेचर की यानी इसे इसके लिए गर्मी की भी आवश्यकता है। कुल कृषि योग्य भूमि के 25% भाग भारत का भाग चावल में है। मतलब जो भारत का जो टोटल भाग है ना कृषि योग्य, यानी भारत का जो टोटल एग्रीकल्चर जो लैंड है उसका 25% भाग चावल ने कवर किया हुआ है। 25% भाग पर चावल होता है। ठीक, उत्तर प्रदेश राज्य का चावल उत्पादन में दूसरा स्थान पर है, पश्चिम बंगाल पहले स्थान पर है। अगर चा, अगर चावल उत्पादन में पूछा जाए तो चावल उत्पादन में यूपी दूसरे नंबर पर है। वही दूध उत्पादन में यूपी पहले नंबर पर है, और दूध उत्पादन में तो भारत भी पहले नंबर पर है, तो उत्तर प्रदेश तो पहले नंबर पर होगा ही हो। खैर, ये हटते रहते हैं। किसी किसी चीज़ में भारत उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है, किसी किसी चीज़ में पंजाब पहले स्थान पर है, किसी किसी चीज़ में हरियाणा पहले स्थान पर है, है ना। तो ये तो अलग अलग चीज़ें होती रहती है, अलग अलग प्रोडक्शंस अलग अलग हैं और अलग अलग अपनी अपनी रैंकिंग है। तो भारत में अगर चावल का देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो चावल जो प्रोड्यूस होता है, सबसे ज़्यादा चावल पैदा होता है वो पश्चिम बंगाल में पैदा होता है। वहीं उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर आता है और उसके बाद आंध्र प्रदेश तीसरे स्थान पर आता है। ठीक है, आइए आगे है चावल की जो प्रमुख किस्में हैं, ये बहुत पूछा जाता है। फसलों की किस्मों से एक न एक प्रश्न जरूर आपसे पूछा जाएगा। अभी तो यहाँ पर थोड़ी थोड़ी चीज़ें मेंशन है, आगे एक स्लाइड में मैंने सभी फसलों की जो किस्में हैं या सभी फसलों की जो चीज़ें हैं वो आगे भी मैंने मेंशन करी हुई हैं, आगे अभी उस पर हम चर्चा भी करेंगे। चावल की जो प्रमुख किस्में हैं उसमें ताइचुंग, कावेरी, मंसूरी, भवानी, मैं इसे हटाता हूँ तब थोड़ा सा आपको साफ दिखेगा, है ना। फसलों के नाम साफ नहीं दिख रहे होंगे, हाँ अब दिखेगा आपको साफ।
आ, आ, जो चावल की जो प्रमुख किस्में हैं उसमें ताईचुंग हो गया, कावेरी, मशू, मंसूरी, भवानी, पद्मा, जया बच्चन नहीं, जया, सिर्फ जया बच्चन नहीं, ठीक है। जया बच्चन कहाँ है? जया प्रदा है ना, हाँ ठीक है। I R eight और जमुना, ये किसकी किस्में हैं? ये चावल की किस्में हैं। याद रखना ये किसकी किस्में हैं? ये चावल की किस्में हैं, ठीक है। जैसा कि मैंने अभी चर्चा भी करी थी, ये उष्णकटिबंधीय फसल है, इसे पानी की भी ज़रूरत होती है, इसे तापमान की भी ज़रूरत होती है, यानी टेम्परेचर की भी ज़रूरत होती है। तो इसे ना मैंने बताया था पानी का, तो इसे ना 75 से 125 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। कितनी? पचहत्तर, सेवेंटी फाइव से 125। जबकि उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश में जो अधिकतम वर्षा होती है वो 100 सेंटीमीटर से ऊपर नहीं होती है। उत्तर प्रदेश को तीन कृषि मानसून जलवायु में बांटा गया है, तीन कृषि मानसून जलवायु में बांटा गया है। आज की क्लास में, आज जो लाइव एक पीछे वीडियो है आ, आ, उसमें अगर आप देखेंगे तो उसमें इस चीज़ की चर्चा हुई है। तीन जलवायु कृषि जलवायु में बांटा गया है, जिसमें जो आपका मध्य, जो मध्य वाला जो भाग है, जिसमें आपका लखनऊ हो गया, फैजाबाद हो गया, और उसमें अगर बात करें लखनऊ, फैजाबाद, प्रतापगढ़ का कुछ एरिया आता है, तो ये मध्य भाग में आता है। और इसमें वर्षा जो होती है वो 80 से 100 सेंटीमीटर के आसपास होती है, ठीक है। और वहीं बात हमारी चल रही है धान पर। धान को कितनी, ये जो धान मतलब चावल को कितनी वर्षा की आवश्यकता होती है? 75 से 125। तो मतलब क्या उत्तर प्रदेश में और दूसरी जगह ये चावल की उत्पादन होता नहीं है? होता है, लेकिन कम मात्रा में होता है। वहां पर इसकी सिंचाई किस पर डिपेंडेंट है फिर? जो आर्टिफिशियल चीजें हैं, जो आर्टिफिशियल साधन हैं, जैसे नलकूप हो गए, उन पर डिपेंडेंट है फिर, है ना। इंजन हो गए आपके, इंजन से भी आ, पानी ये दिया जाता है ना, पानी भी पिलाया जाता है फसलों को, तो उन पर डिपेंडेंट है। अब कृत्रिम चीज़ों पर जहाँ पर आर्टिफिशियल चीज़ों पर जहाँ पर डिपेंडेंसी होगी तो वहाँ जाहिर सी बात है प्रोडक्शन कम ही हो जाएगा। आ, आपका पश्चिम बंगाल की तरफ, क्योंकि वहाँ पर ना मौसम चावल के दृष्टि से, दृष्टि से देखा जाए, धान उत्पादन की दृष्टि से देखा जाए, तो पश्चिम बंगाल का जो मौसम है और वहाँ की जो वर्षा की अवेलेबिलिटी है, उपलब्धता है, वो इसके लिए एकदम सटीक बैठती है। और वहाँ पर उपजाऊ ज़मीन भी बहुत ज़्यादा है, फर्टाइल ज़मीन सबसे ज़्यादा वहीं पर है, तो इसीलिए चावल का सबसे ज़्यादा उत्पादन पश्चिम बंगाल में होता है, ठीक। चावल का वैज्ञानिक नाम बहुत ज़रूरी है, वैज्ञानिक नाम पता करना। तो चावल का जो वैज्ञानिक नाम है वो है अराइजा सटाइवा। क्या है? Oryza sativa, Oryza sativa, sativa sorry, Oryza sativa, ठीक है।
रटने में थोड़ी परेशानी होगी पर याद कर लेना, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि इसे कैसे सम-, समझना पड़ेगा, इसे तो याद करना ही पड़ेगा। कुछ चीज़ें ऐसी हैं ग्रामीण परिवेश की जिन्हें आपको रटना ही पड़ेगा, जिन्हें आपको याद करना ही पड़ेगा, उनका कुछ नहीं हो सकता, ठीक है, तो इसे याद कर लेना। आ, धान के खेतों में से मीथेन उत्सर्जित होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है। देखो मीथेन वहाँ हर जगह उत्सर्जित होगा जहाँ जहाँ जल वाष्प होगा, जहाँ जहाँ जल वाष्प होगा। और आपने देखा होगा, अगर <coughs> क्षमा करें, अगर आप किसी भी धान के खेत में जाएंगे ना, धान या चावल के किसी खेत में जाएंगे, तो वहां पर क्या होता है, जो जमीन होती है वो कैसी होती है, नम होती है। नम क्यों होती है? क्योंकि वहां पर पानी हमेशा भरा रहता है, हमेशा उसमें पानी, भाई इसलिए चावल के खेतों को, चावल के पौधों को, धान के पौधों को पानी की ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो जो चावल का जो खेत होता है वहाँ हमेशा पानी भरा रहता है, और हमेशा पानी भरा रहता है तो मिट्टी कैसी हो जाती है वहाँ की, गीली हो जाती है। और मिट्टी गीली हो जाती है तो क्या हो जाता है, और वहीं और ऊपर से क्या पड़ रही होती है, धूप पड़ रही होती है, और धूप पड़ रही होती है फिर क्या होता है, जल बाष्प होता है, वाटर वेपराइजेशन होता है। और जहाँ जहाँ वाटर वेपराइजेशन होगा, जहाँ जहाँ जल बाष्प होगा, वहाँ वहाँ मीथेन गैस का उत्सर्जन होगा। तो सबसे ज़्यादा जो धान के खेत होते हैं, चावल के खेतों में सबसे ज़्यादा अगर किसी गैस का उत्सर्जन होता है तो वो मीथेन होता है। एक चीज़ और मुझे याद आई है कि जो पशु होते हैं ना, पशु अपने गाय भैंस बकरी जो होता है ना, गाय भैंस मान लीजिए, अब गाय बुरा मान जाएगी तो गाय को भी ले लीजिए, ठीक है, सेंटिमेंटल किसी कोई चीज़ को नहीं लेना है, दिल पे किसी चीज़ को नहीं लेना है, ठीक है। जो भी चीज़ें रहेंगी सिर्फ पढ़ाई के परिदृश्य से ही लीजिएगा। भैंस की अगर हम ये पशुओं की बात करें तो पशुओं जो पशु जो जुगाली करते हैं ना, चारा अपना पचाने के लिए आपने देखा होगा अपना जो जो मुंह होता है ना वो चलाते रहते हैं, ऐसे कर करके, ऐसे कर करके। तो उस समय उनके मुख से कौन सी गैस निकलती है? उस समय भी मीथेन गैस निकल रही होती है, ठीक है। तो ये भी एक ध्यान देने वाली चीज़ है, मुझे याद आ गया इसलिए मैंने बता दिया। चावल के उत्पादन में देखो ये फिर भर गया पेज, तो मैं इसे मिटाता हूँ, तब आपको नीचे वाली चीज़ें दिखेंगी, ठीक। आ, चावल की अगर हम बात करें, जैसे कि अभी हमने गेहूं गेहूं में देखा था, गेहूं में कितना प्रतिशत प्रोटीन था? गेहूं में 12 से 13% प्रोटीन था। वहीं चावल में कितने प्रतिशत प्रोटीन होता है? 6 से 7% प्रोटीन पाया जाता है। चावल उत्पादन में भारत विश्व में चीन के बाद दूसरे स्थान पर है, यानी चावल उत्पादन में भी चाइना भी पहले नंबर, चाइना ही पहले नंबर पर है भैया। चाइना किस किस में पहले नंबर पर है यार? देखो गेहूं में पहले नंबर पर है, चा, चावल में पहले नंबर पर है, और चीज़ों में आएगा तो वो भी बताएंगे, मतलब काफ़ी चीज़ों में पहले नंबर पर है, हमसे ऊपर है, ठीक है। तो भारत कौन से स्थान पर है? भारत दूसरे स्थान पर है। गेहूं उत्पादन में भी भारत दूसरे स्थान पर है, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं, आगे क्या क्या चीज़ें हैं वो देख लेते हैं। अब थोड़ा पढ़ते हैं तिलहन के बारे में। तिलहन क्या होता है?
तिलहन के उत्पादन में मध्य प्रदेश प्रथम स्थान पर है। उत्तर प्रदेश अभी सिर्फ दुग्ध उत्पादन में चल रहा है, मतलब अभी जो हम पढ़ रहे हैं उसमें है। तिलहन के उत्पादन में तिलहन होता है, आपने फसल आ, मुझे आइडिया नहीं है कि आपने देखा होगा या नहीं देखा होगा। तिलहन जो होता है ना, आ, आ, तिलहन का क्या मैं बताऊं, छोटे छोटे उसके दाने होते हैं। अगर इसके उत्पादन की, प्रोडक्शन की बात करी जाए तो मध्य प्रदेश पहले स्थान पर आता है, जो अकेले भारत में 31% तिलहन का उत्पादन करता है। अकेला खुद पूरे भारत का जो तिलहन उत्पादन होता है ना, उसका 31% तिलहन उत्पादन सिर्फ मध्य प्रदेश में होता है, तो इसीलिए पहले स्थान पर है। देश के कुल कृषि योग्य भूमि भूमि में लगभग 14% भाग पर तिलहन होता है। कितने पर? 14% भाग पर तिलहन होता है। वही अगर हम चावल की बात करें, चावल 25% भाग पर चावल उत्पादन होता है। वही हम गेहूं की बात करें, गेहूं कितने प्रतिशत पर होता है? तो गेहूं 12% पर होता है। गेहूं से ज़्यादा तो चावल तिलहन का उत्पादन है, है ना। चलिए आइए, प्रथम तिलहन, इसमें अलग अलग फसलें होती हैं तिलहन में। आ, भारत की जो प्रमुख तिलहन फसलें जो हैं वो हैं सोयाबीन, तिल, मूंगफली, सरसों, आरंडी व सूरजमुखी। देखो तिलहन फसलें वो होती हैं जिनसे खाद्य तेल निकाले जा सकते हैं, खाद्य तेल निकाला जा सकता है, पेट्रोल डीजल वाला तेल नहीं, खाद्य तेल मतलब खाने के योग्य तेल निकाला जा सकता है। ऐसी फसलें जिनसे खाने के योग्य तेल निकाला जाता है वो तिलहन फसलें कहलाती हैं। वैसे भी दिख रहा है ना, तेल मतलब तिल, ता ल, तो उससे <laughs> आइडिया लगा लेना आप। तिलहन वो फसलें होती हैं जिनसे खाद्य तेल निकाला जाता है। तो ले भारत में सबसे प्रमुख जो तिलहन फसलें हैं सोयाबीन, बहुत ऑयल यूज, यूज होता है ना इसका, सोयाबीन का। तिल हो गया, मूंगफली हो गया, सरसों हो गया, आरंडी हो गया, सूर्यमुखी सनफ्लावर, इसका भी तेल निकाला जाता है सनफ्लावर का, ठीक है। तो ये भारत की प्रमुख तिलहन फसलें हैं। मूंगफली उत्पादन में गुजरात 36% के साथ पहले स्थान पर है, यानी गुजरात में पूरे भारत का 36% मूंगफली उत्पादन होता है। सबसे ज़्यादा उत्पादन मूंगफली का गुजरात में होता है। समझ रहे हैं ना आप, समझ रहे हैं ना बात को। सबसे ज़्यादा उत्पादन मूंगफली का किस राज्य में होता है? गुजरात में होता है। चीज़ें आप याद रख लेना। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा किसका उत्पादन है? आमों का, याद आ गया, आमों का सबसे ज़्यादा उत्पादन उत्तर प्रदेश में है। वही दूध में भी, दूध उत्पादन में भी उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। वही अगर हम गेहूं उत्पादन की बात करें तो गेहूं उत्पादन में भी उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। और गेहूं उत्पादन में देश की बात करें तो भारत दूसरे स्थान पर है, चाइना पहले स्थान पर है, ठीक। वही तिलहन की अगर हम बात करें तो तिलहन में गुजरात पहले स्थान पर है, क्योंकि छत्तीस प्रतिशत नहीं, तिलहन में तो मध्य प्रदेश पहले स्थान पर है, गुजरात मूंगफली उत्पादन में पहले स्थान पर है।
ठीक है, मूंगफली और तिलहन में कंफ्यूज मत होना, हालांकि मूंगफली तिलहन फसल का हिस्सा है, लेकिन मूंगफली सबसे ज़्यादा पैदा होती है गुजरात में। सूरजमुखी सबसे ज़्यादा पैदा होती है कर्नाटक में, सूरजमुखी का सबसे ज़्यादा उत्पादन कर्नाटक में होता है। और सोयाबीन का सबसे ज़्यादा उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है और महाराष्ट्र में भी है। दोनों मिलाकर सोयाबीन, सोयाबीन का उत्पादन अगर देखा जाए तो दोनों लगभग पूरे देश का 90% पैदा कर देते हैं। 90% सोयाबीन मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में पैदा होता है। ठीक है, चीज़ें क्लियर हैं? नहीं क्लियर है तो एक बार मैं इसे ना मिटा के ना फिर दिखाता हूँ आपको, फिर समझाता हूँ। वैसे क्लियर ही होगा, इसमें कुछ ऐसा मैथ साइंस वाला कुछ है नहीं कि भैया सर ये इसमें कि ये चीज़ें आप ये वाला समझ में नहीं आया। देख लेते हैं, फिर भी कोई बात नहीं है। देश के कुल कृषि योग पर चौदह प्रति-, चौदह प्रतिशत, एक मिनट मैं पेन लेता हूँ, तत्पश्चात आगे बढ़ते हैं। देश के कुल कृषि योग यानी पूरे देश में हमारे भारत में जो कुल कृषि योग्य भूमि है उसके चौदह प्रतिशत भाग पर तिलहन का उत्पादन होता है। तिलहन यानी सभी तिलहन फसलों की बात हो रही है, ठीक है। और तिलहन फसलें कौन कौन सी हैं? जैसे सोयाबीन, तिल, मूंगफली, सरसों, ये सभी तिलहन फसलें हैं। मूंगफली उत्पादन में गुजरात पहले स्थान पर है, सूरजमुखी उत्पादन में कर्नाटक पहले स्थान पर है, वही सोयाबीन उत्पादन में मध्य प्रदेश और दूसरा महाराष्ट्र, पहले स्थान पर मध्य प्रदेश, दूसरे पर महाराष्ट्र, और दोनों भैया मिलाकर, दोनों भाई मिलाकर नब्बे प्रतिशत, नब्बे प्रतिशत, नाइन्टी परसेंट सोयाबीन उत्पादन कर देते हैं। गॉट इट? चीज़ें समझ में आई? आई होप के समझ में आई होंगी, ठीक है। ना समझ में आई हो, कहीं भी कोई कंफ्यूजन हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर मैसेज करिएगा। दालों की बात करते हैं, बिना दालों के तो भैया खाना ही अधूरा है। दाल तो चाहिए ही चाहिए होगा, प्रोटीन चाहिए होगा ना, प्रोटीन सबसे ज़्यादा दालों में ही पाया जाता है, तो प्रोटीन अगर चाहिए होगा तो दाल तो लेते ही लेते हैं, बिना दाल के तो हमारी डाइट ही नहीं पूरी होती। चलो इसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। विश्व की लगभग 20% दालें या 20% दालें भारत में उत्पादित होती हैं। विश्व की सबसे 20% दालें, 20% है तो मुझे लगता है पहले स्थान पर ही होगा। भारत के विश्व की लगभग 20% दालें भारत में उत्पादन हो, उत्पा, उत्पन्न की जाती हैं, उत्पादित होती हैं, बात एक ही है यार। प्रति किलोग्राम हेक्टेयर की दृष्टि से पंजाब पहले स्थान पर है भैया। पंजाब कौन से स्थान पर है? दाल उत्पादन में पंजाब पहले स्थान पर है, ठीक। दलहन में चना का स्थान भारत प्रथम, भारत में प्रथम है। दलहन यानी दालों में चना का स्थान भारत में प्रथम है। कुल चना का 38.6% केवल मध्य प्रदेश में होता है। मतलब क्या है कि मध्य प्रदेश चना उत्पादन में पहले स्थान पर है। गॉट इट? ये मुझे लगता है ना कभी पूछा गया है ये, क्योंकि मुझे लगता है जब मैं, आई थिंक ये यूपी पुलिस में पूछा गया है क्या, किसी न किसी एग्जाम में ये पूछा गया है कि चना उत्पादन में भारत का कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है, अग्रणी है? मध्य प्रदेश है, याद रखना ये। जबकि कुल अरहर का एक बटे तीन भाग महाराष्ट्र में पैदा होता है, यानी अरहर में महाराष्ट्र पहले स्थान पर होगा, ठीक है। अरहर की अगर बात करी जाए, अरहर जो कि एक फसल है, सॉरी एक दाल है, फसल तो है ही है लेकिन एक दाल है, पीली देखे हुए आपने, पीली दाल, वो अरहर ही होता है। तो उसमें महाराष्ट्र एक बटे तीन भाग तो महाराष्ट्र में ही पैदा होता है, तो ये भी पहले स्थान पर होगा महाराष्ट्र। चीज़ें यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। क्लियर ना हो, क्लियर होंगे ही, वैसे इसमें कुछ है नहीं, ये चीज़ें बस है ना, ये आप जो भी पढ़े ना लेखपाल के लिए, ऐसा पढ़ें कि आप कम समय में ज़्यादा चीज़ें ज्ञान कर लें, ऐसा कुछ पढ़ें। इसमें एक डिटेल, बहुत ज़्यादा डिटेल थियरी मत पढ़िए आप, कोई फ़ायदा नहीं होगा उसका। आप वो पढ़िए जो एग्जाम के लिए कट टू कट ज़रूरी है। आप कोई यूपीएससी का एग्जाम मेंस लिखने नहीं जा रहे हैं वहाँ पे, जो कि ज़्यादा जानकारी जुटाएंगे तो ज़्यादा फायदा होगा। जानकारी कट टू कट रखिए बस, बस इतना ही काफ़ी है आपके लिए। और ज़्यादा चीज़ें जब हमारे दिमाग में होती है ना तो फिर निकल ही जाती, कुछ ना कुछ तो निकलता ही है ना। इसीलिए जितनी कम चीज़ें होंगी और होंगी एकदम बढ़िया बढ़िया, जो रिलेवेंट हो तो फ़ायदेमंद होंगी, है ना। आप ये नहीं gramin parivesh के नाम पर कुछ भी पढ़ लीजिए, ऐसा कुछ नहीं है, रिलेवेंट चीज़ें पढ़िए बस, जो कि आपके लिए ज़रूरी हो सकती हैं। चलिए आइए, ऐसा नहीं है कि gramin parivesh के नाम पर ये भी पढ़ रहे हैं कि गाँव में नालियों की सफाई कैसे की जाती है, गाँव में नाल जो खेत होते हैं उसमें खेतों में सबसे ज़्यादा कौन सा खरपतवार पैदा होता है, तो मतलब कुछ भी मत पढ़िए gramin parivesh के नाम पर, ठीक है। कट टू कट चीज़ें पढ़िए और जो ज़रूरी है वही पढ़िए। अब बार बार क्या एक ही चीज़ को दोहराना है। गन्ने की भी बात करते हैं भैया, ये भी एक बहुत बड़ा मुद्दा बना रहता है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। पश्चिमी उत्तर प्रदेश ये तो जानते ही हैं आप, पश्चिमी उत्तर प्रदेश गन्ना उत्पादन में ही आ, ये अग्रणी है पूरा। दिल्ली के आस इधर जो पूरा एरिया है, इधर अगर हम गाजियाबाद से फिर इधर चलें मेरठ की तरफ, तो फिर ये गन्ना उत्पादन में पहले स्थान पर ये एरिया आएगा पूरा। गन्ने की बात करते हैं तो विश्व में गन्ना व चीनी दोनों के उत्पादन में भारत का ब्राजील के बाद दूसरा स्थान आता है। यानी पहला स्थान किसका आता है? ब्राजील का। पहला स्थान किसका है? ब्राजील का। किसमें? गन्ना उत्पादन में। गन्ना उत्पादन में पहला स्थान किसका है? ब्राजील। गाना आता था ना पहले, ब्राजील, सुना होगा आपने। आ, हाँ, आपके समय का ही है, बहुत ज़्यादा पुराना थोड़ा ना है। <laughs> जब मेरे समय का है तो आपके भी समय का होगा। और आप सभी लगभग मेरे समीपवर्ती ही होंगे सभी, जो भी लेखपाल के लिए जो तैयारी कर रहे हैं, जो एग्जाम देने वाले हैं। तो जब मैंने सुना है तो आपने भी सुना होगा, ब्राजील सुना होगा। खैर, पहले स्थान पर ब्राजील है, किसमें? गन्ना उत्पादन में, और भारत दूसरे स्थान पर है, ठीक है। चीनी उत्पादन में भी भाई गन्ना से ही तो चीनी बनती है। अब ऐसा नहीं है कि गन्ने से चीनी बनती है तो जब चीनी ना हो तो गन्ना खा सकते हैं क्या? ऑप्शनल है क्या कि जब भाई चीनी नहीं है, अब गांव में है चीनी नहीं है, अरे गन्ना खा ले, दूध पीना है मीठा करके, अरे गन्ना डाल ले उसमें, क्या है, बनती तो शीशे है ना चीनी। <laughs> खैर, गन्ना और चीनी दोनों के उत्पादन में ब्राजील पहले स्थान पर है, भारत दूसरे स्थान पर है, ठीक है। यह एक उष्णकटिबंधीय फसल है। उष्णकटिबंधीय बोले तो ये भी वही वाला विंटर क्रॉप है, लगभग विंटर में, सर्दी के मौसम में होता है। इसके लिए टेम्परेचर जो है वो 20 से माइनस सत्ताईस डिग्री सेल्सियस, 20 से 27, माइनस नहीं, 20 से 27 डिग्री सेल्सियस तापमान, बस इसकी जो बारिश है वो 75 से 130 सेंटीमीटर की वर्षा होना आवश्यक है। यानी बहुत ज़्यादा हो भी जाती तो भी चल जाता है, देखा भी होगा आपने, इधर बारिश भी होती है ना उत्तर प्रदेश में, पश्चिम उत्तर, पश्चिम उत्तर प्रदेश में, और टेम्परेचर भी कम रहता है, ठीक है। टेम्परेचर 20 के आसपास मतलब हमेशा नहीं रहता है, जब ये फसल, इस फसल का जब समय आता है तब लगभग रहता है, सर्दी तो इधर भी पड़ती है ना। तो ये एक उष्णकटिबंधीय है, तो इसलिए इसमें इसे विंटर की भी जरूरत होती है, सर्दी की भी जरूरत होती है। और वर्षा की बात करें तो 75 से 130 सेंटीमीटर वर्षा की इसे आवश्यकता होती है, ठीक। गन्ना उत्तर प्रदेश राज्य की सबसे महत्वपूर्ण नकदी व्यवसायिक फसल है। नकदी का मतलब नकदी फसलें वो फसलें होती हैं जिन, जिन्हें कैश क्रॉप भी बोलते हैं। मैं यहाँ नीचे लिख देता हूँ कैश क्रॉप, कैश क्रॉप। देखो कैश क्रॉप वो क्रॉप्स होती हैं जिनसे हम सीधे सीधे कैश कर सकते हैं, जिन्हें हम कैश में बदल सकते हैं, ठीक है। जैसे गन्ने को सीधे, गन्ने, गन्ना एक इंडस्ट्रियलिस्ट है, यानी गन्ना जो भी होगा, जो भी खरीदेगी इंडस्ट्री वो हमें सीधे पे करेगी, ऐसे मान लीजिए आप। इसलिए ये कैश क्रॉप होती है जिनसे, जिन्हें नकदी में बदल, बदला जा सकता है। ऐसी फसलें जिन्हें नकदी में, रोकड़े में, पैसे में, धन में बदला जा सकता है। हालांकि सभी फसलों को धन में बदला जा सकता है, लेकिन ये जो कैश क्रॉप होती है इन्हें ये एक अलग कैटेगरी रखा गया है इनका, ठीक है। जैसे मैं बताता हूँ आपको, जैसे ये गन्ना है, गन्ने को अगर घर, घर में रख, रख लिया जाए, बाहर ना बेचा जाए, इसे प्रयोग में एक किसान है, किसान इसे चीनी बना पाएगा? नहीं बना पाएगा। इसे एक इंडस्ट्री की आवश्यकता होगी। तो ऐसे मान के चलिए ऐसी फसलें जिन्हें इंडस्ट्री, कारखानों या उद्योगों की जरूरत होती है आगे प्रोसेस करने के लिए, वो फसलें क्या होती हैं? कैश क्रॉप होती हैं, ठीक है। तो अब जैसे गेहूं है, गेहूं को इंडस्ट्री की जरूरत है, किसान उपयोग नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा? आटा बना लेगा, आटे से रोटी बना लेगा, खा लेगा। अब लेकिन अगर गन्ने से चीनी बना लेगा किसान, नहीं बना पाएगा। हम आप बना लेंगे गन्ने से चीनी, नहीं बना पाएंगे। उसके लिए हमें एक इंडस्ट्री, एक प्रोसेस से गुजरना होगा, जो कि वो, जो कि इंडस्ट्री में ही हो पाएगा। उसके लिए कारखाने की जरूरत हो, कारखाना मतलब ये प्लांट लगे होंगे इसके, है ना, प्लांट ही बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसे, गन्ना जहाँ भी बेचा जाता है। आ, मिल याद आ गया मुझे, चीनी मिल, जिन्हें चीनी मिल बोलते हैं, जिन्हें मिलों की आवश्यकता होती है, चीनी मिल, ठीक है। और ये भी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा है। थोड़ा मैं मिटाने, मिटा के तब द्वारा फिर से समझाऊंगा क्योंकि पूरा पेज भर गया है ना। मेरी लिखने की आदत ज़्यादा है, लिखता बोर्ड पे ना लिखता हूँ ना तो लिखने की आदत ज़्यादा है, तो कुछ भी है ना बस पेन चल जाता है। चलिए कोई बात नहीं। गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान प्रमुख है, यानी गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर आता है, वही विश्व में भारत दूसरे स्थान पर आता है। पहले स्थान पर कौन है? पहले स्थान पर ब्राजील है, भारत दूसरे स्थान पर है, और भारत में अगर आते हैं तो उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। इसके बाद क्रम से महाराष्ट्र और तमिलनाडु है, यानी महाराष्ट्र दूसरे स्थान पर और तमिलनाडु तीसरे स्थान पर चला जाएगा। पहले स्थान पर कौन रहेगा भारत में? उत्तर प्रदेश रहेगा।
उत्तर प्रदेश को भारत का शक्कर का कटोरा भी कहा जाता है। भारत का शक्कर का कटोरा, क्योंकि शक्कर का कटोरा तो भैया इसीलिए कहा जाता है क्योंकि सबसे ज्यादा गन्ना यहाँ पैदा होता है। ठीक है, गन्ने के सर्वाधिक वही है, गन्ने के जो सर्वाधिक जो उत्पादन होता है उसके कारण ही बोला जाता है इसे। गन्ना बहुत मुख्य इंपॉर्टेंट चीज, सबसे ज्यादा जरूरी चीज, और इसके लिए मैं हटाऊंगा इसे पेन को, तब आपको दिखाऊंगा कि सबसे ज्यादा जरूरी चीज जो आपके लिए है कि गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है, जो कि है कोय-, कोयम्बटूर। कहाँ पर है? कोयम्बटूर में है। गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? कोयम्बटूर में है। आपके लिए मुख्य इंपॉर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण चीज है। ठीक, चलिए आगे आते थोड़ा। अब कृषि की बात हो ही गई है तो कृषि से संबंधित जो क्रांतियां हुई हैं भारत में और जो जो चीजें हुई हैं उसके बारे में बारे में भी थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। कृषि की बात हो और हरित क्रांति की बात ना हो तो ये थोड़ा रूखा रूखा सा लगता है। वही है कि अगर आप पार्टी में जाएं और डिजर्ट ना ले, डिजर्ट मतलब रसगुल्ला ना मिले आपको, मीठा ना मिले, तो आनंद नहीं आता पार्टी का, है ना, दावत का आनंद नहीं आता। तो वैसे ही अगर कृषि कृषि की बात हो और हरित क्रांति की बात ना हो तो ऐसा संभव नहीं है। हरित क्रांति की अगर हम बात करें तो हरित क्रांति उत्पादन, यानी हरित क्रांति का मतलब ये था कि high yield variety, high yield variety इसमें लाई गई थी। मतलब क्या था कि पहले जो फसलें होती थी वो पारंपरिक तरीके से की जा रही थी और उनमें उत्पादन भी कम था। जब पारंपरिक तरीके से की जा रही थी तो उनका उत्पादन कम था, जो जो प्रोड्यूसिंग जो प्रोड्यूसिंग क्वांटिटी थी वो बहुत कम होती थी। तो फिर कुछ ऐसी रिवॉल्यूशन लाए गए, यानी कुछ ऐसी चीज़ें अपना अपनाई गई, वैज्ञानिक तरीके, साइंटिफिक तरीके अपनाए गए, जिससे कि जो फसलों की अलग अलग वैरायटी आई और उन वैरायटियों ने एकदम प्रोडक्शन को बढ़ा दिया, यानी एकदम क्रांति ला दी एकदम। तो इसीलिए हरित क्रांति। हरित क्रांति की अगर हम बात करें तो विश्व में जो इसके कर्णधार हैं पूरे विश्व में, वो नॉर्मन बरलॉग को माना जाता है, यानी इन्हें हर, हरित क्रांति का जनक भी माना जाता है। विश्व में या विश्व के हरित क्रांति के जनक कौन है? Norman Borlaug, doctor Norman Borlaug. और इसीलिए इन्हें नोबेल प्राइज भी मिला था, नोबेल प्राइज, नोबेल अवार्ड भी मिल चुका है। ठीक है, भारत की अगर हम बात करें तो भारत में जो हरित क्रांति के जनक हैं वो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन हैं। कौन? Doctor M S Swaminathan. किसके जनक? हरित क्रांति के जनक, लेकिन भारत के लिए हैं। विश्व में डॉक्टर नॉर्मन बरलॉग हैं। ठीक है, आ, जो हरित क्रांति भारत में जो लाई गई थी तो उसमें जो प्रभावी क्षेत्र थे उस प्रभावी क्षेत्र में सबसे पहले पश्चिमी उत्तर प्रदेश आता है। प्रभावी क्षेत्रों में पश्चिमी उत्तर प्रदेश हो गया, राजस्थान का भी कुछ पार्ट, राजस्थान का गंगानगर जिला, राजस्थान का गंगानगर जिला ये हरित क्रांति में आता है। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, भूल गया मैं लिखना, हरियाणा, हरियाणा ये भी हरित क्रांति में आता है। तो ये प्रभावी क्षेत्र है, यानी जब भारत में हरित क्रांति हुई थी तो ये प्रभावी क्षेत्र थे सबसे ज्यादा। उत्पादन की अगर बात करें, फसलों के उत्पादन की सबसे ज्यादा कौन कौन सी फसलें, किस किस फसलों का उत्पादन इस हरित क्रांति के फलस्वरूप बढ़ा, तो सबसे ज्यादा वो था जो था वो था गेहूं, वीट।
वीट, उसके बाद राइस यानी चावल। सबसे ज्यादा क्या बढ़ा? गेहूं। सबसे ज्यादा उत्पादन किसका बढ़ा? गेहूं का बढ़ा। हरित क्रांति का जो सीधा असर जो हुआ वो गेहूं उत्पादन पर हुआ था, और प्रयोग भी सबसे ज्यादा गेहूं पर ही किए गए थे। ठीक है, वही अब गेहूं की बात आई गई है तो देख लो, अंतर्राष्ट्रीय गेहूं अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है, अंतर्राष्ट्रीय गेहूं और मक्का अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है, तो ये भी देख लो कहाँ पर है, ब्राजील में है। ठीक है, ये ब्राजील में है। आइए आगे, नहीं मैक्सिको में है, सॉरी ये मैक्सिको में है, मैक्सिको। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं, कुछ और चीजें हैं तो देख लेते हैं। श्वेत क्रांति की ओर भैया बात कर लेते हैं। ये क्या है? श्वेत क्रांति की अगर हम बात करें तो श्वेत क्रांति लगभग उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ के आसपास लाई गई थी और ये दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। और उत्तर प्रदेश, सॉरी, भारत में अगर इसके कर्णधार माने जाएं, भारत में इसके जनक माने जाएं तो वर्गीज कुरियन, वर्गीज कुरियन। ठीक है, वर्गीज कुरियन जो थे वो ही इसके कर्णधार हैं। जो अमूल जो है ना, अमूल, अमूल दूध पीता है इंडिया, वही वाला अमूल, ये इसी का परिणाम स्वरूप है। ऑपरेशन, इस ऑपरेशन फ्लड का, दुग्ध श्वेत क्रांति का जो ऑपरेशन फ्लड, ये तो बाद में चला है ऑपरेशन फ्लड, श्वेत क्रांति के तहत ये जो अमूल निकला है वहीं से निकला है। ठीक है, 1970 में फिर इसी को और इसी के लिए ऑपरेशन फ्लड भी चलाया गया था। तो ऑपरेशन फ्लड अगर आपसे पूछा जाए कि ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है, तो ऑपरेशन फ्लड दुग्ध क्रांति से संबंधित है, श्वेत क्रांति से संबंधित है, दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। ठीक है, आ, भारत की अगर बात करें तो मैं बता चुका हूं ये वर्गीज कुरियन है। और भारत में दुग्ध उत्पादन में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। दुग्ध उत्पादन में, दूध के उत्पादन में, मिल्क प्रोड्यूसर प्रोडक्शन में यूपी उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। समझ में आ रही है ना चीज़ें? उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें, कुछ और चीज़ें हैं या फिर आगे बढ़ें, आगे बढ़ते हैं, कुछ और होगा तो देखेंगे। ठीक है, चलिए कुछ और देख लेते हैं, कुछ और चीज़ें हैं। एक जैसे मुझे एक और याद आ रही है, एक और क्रांति याद आ रही है, गुलाबी क्रांति। गुलाबी गैंग नहीं, मूवी वाली गुलाबी गैंग नहीं, गुलाबी क्रांति। गुलाबी क्रांति की अगर बात करें, इसमें एक मुख्य बिंदु है, इसलिए इसे मेंशन करना जरूरी है। वैसे तो बहुत सारी क्रांति हैं, धूसर क्रांति है, चलो उन सबको मैं ले ही लूंगा, एक एक लाइन में सबको बता ही देता हूँ कौन सी क्रांति किससे संबंधित है। गुलाबी क्रांति की अगर हम बात करें तो गुलाबी क्रांति है वो झींगा मछली से संबंधित है। झींगा मछली, झींगा मछली उत्पादन। ठीक है, इसके जो कर्णधार हैं वो दुर्गेश पटेल ऐसे करके जो हैं उन्हें माना जाता है, दुर्गेश पटेल को माना जाता है। अगर आप लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए, इसके कर्णधार दुर्गेश पटेल को माना जाता है। ठीक, और इसमें किसका उत्पादन होता है, आ, ये किसके उत्पादन से संबंधित है? झींगा मछली के उत्पादन से संबंधित है। मैं क्यों बताना चाह रहा हूँ आपको, क्योंकि जो भारत है ना अपना भारत, उत्तर प्रदेश, सॉरी इंडिया, <laughs> क्षमा करें, आ, इन जो भारत है ना, भारत, भारत झींगा मछली के उत्पादन में भी और निर्यात में भी, उत्पादन में भी और निर्यात में भी पहले स्थान पर है। निर्यात यानी बाहर भेजता है दूसरे कंट्री को, ठीक है। तो ये ये किसका परिणाम स्वरूप है? गुलाबी क्रांति का। और एक और चीज़ है कि जब आ, प्याज का, गुलाबी जो क्रांति है वो प्याज उत्पादन से भी संबंधित है। जब प्याज का उत्पादन बढ़ जाता है तो उसी से संबंधित है, प्याज उत्पादन से भी गुलाबी क्रांति संबंधित है। तो गुलाबी क्रांति को दो चीज़ों से जोड़ा जाता है, झींगा मछली का उत्पादन और प्याज, ऑनियन, ठीक है, उसका भी इसी से संबंध है सीधा, ठीक है। आ, कुछ और क्रांति है अभी जैसे कि मुझे याद आई थी, जगह मैं यहाँ थोड़ा लिख देता हूँ। अगर हम बात करें धूसर क्रांति की, ठीक है, धूसर क्रांति की, तो धूसर क्रांति किससे संबंधित है? उर्वरक यानी फर्टिलाइजर से संबंधित है। धूसर क्रांति फर्टिलाइजर यानी उर्वरक से संबंधित है। आगे पेज नीचे जगह खाली है तो मैं नीचे लिखता हूँ। आ, वही अगर मैं बात करूँ लाल क्रांति की, ये तो पता ही होगा आपको, लाल क्रांति, लाल क्रांति मांस यानी मीट, मांस और टमाटर उत्पादन से संबंधित है, ठीक है। लाल क्रांति मांस और टमाटर उत्पादन से संबंधित है। इसे मैं अलग कलर की ब्रैकेट से बंद करता हूँ जिससे कि आप समझ जाएंगे। ये जो लाल क्रांति है ना, लाल क्रांति किससे संबंधित है? टमाटर और मांस के उत्पादन से संबंधित है, ठीक है। आ, एक और मुझे याद आ रही है तो मैं यहाँ जगह है तो यहाँ पे लिख देता हूँ। इसके बाद अगर हम आ, अमृत आ, रजत क्रांति, रजत क्रांति, अगर रजत क्रांति की बात करें हम तो रजत क्रांति जो है वो आपकी अंडा उत्पादन से संबंधित है, ठीक है, अंडा उत्पादन से संबंधित है, अंडा एग उत्पादन, ठीक है। चलिए आगे जब भी चीज़ें मेंशन करते रहेंगे लाइव क्लासेस में तो हम हमारा तुम्हारा हमारा और ये हम आपका तो मुकाबला होता ही रहेगा, है ना, वो याद आ जाता है मुकाबला वाला, मुकाबला मुकाबला। चलिए आगे देखते हैं। जैसा कि मैंने आपको अब बताया भी था कि जो फसलें होती हैं और फसलों की जो किस्में हैं उनसे संबंधित <clears throat> एक दो प्रश्न आपसे पूछ लिया जाता है, और एक दो प्रश्न पूछ लिया जाता है तो उन्हें करना भी जरूरी है, ठीक है। तो दो चार मिनट में उसे निपटा लेते हैं, बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, जानना जरूरी है, इसीलिए मैंने मेंशन किया है। सबसे पहले हम गेहूं की बात करते हैं। तो गेहूं की अगर हम बात करें तो गेहूं की जो किस्में हैं, सोनालिका, सोनालिका नाम का एक ट्रैक्टर भी आता है, देखा भी होगा आपने। तो सोनालिका हुआ, आ, सोनालिका, क्रांति कल्याणी सोना, ये सब किसके हैं? ये सभी गेहूं के लिए हैं, ठीक है। तो ये सभी गेहूं के लिए हैं। पेन का मैं कलर चेंज करता हूँ थोड़ा सा, हाँ हाँ।
गेहूं उत्पाद, गेहूं की जो, किस, जो किस्में हैं वो हैं सोनालिका, क्रांति कल्याण, क्रांति कल्याण सोना ही एक ही नाम है पूरा। चावल की अगर बात करें तो जया, पद्मा, पंकज, रत्ना, हेमा, हमसा, साबरमती, ये तो पता ही है आपको, ठीक है। ज्वार की अगर हम बात करें तो स्वर्ग C S V two, C S V six, ये किसकी है? ज्वार की है। वही अगर मक्का की बात करें तो Ganga one zero one, Ranjit, Him one two three, ठीक है, जवाहर और डक्कन, ये याद करने वाली हैं। इसमें मैं आपको यकीन मानिए, मैं, मैं या कोई भी कोई ट्रिक नहीं दे पाएगा आपको इसमें कि कोई ट्रिक इसकी हो याद करने की, कोई ट्रिक नहीं है। बस आप जैसे कनेक्ट करना चाहते हैं वैसे आप खुद भी ट्रिक याद कर लीजिए और कनेक्ट करके आप याद कर लीजिए। याद करना ही है आपको, चाहे कैसे भी करिए, याद करना पड़ेगा। बाजरा की अगर बात करें तो पूसा मोती, I C M V one five five, बाकी शंकर वगैरह, ये तो ये आपने देखा भी होगा शंकर बाजरा कि ये लाला बाजरा कि ये बाजरा वो बाजरा, ये सब ये पोस्टर लगे देखे होंगे ना आपने, ये सब ये हाइब्रिड होते हैं। ये ये, ये सब जो हाइब्रिड हैं, ये जो, जो किस्में होती हैं, ये किस्में क्या होती हैं, ये, ये जो किस्में होती हैं ये जेन्युइन किस्में होती हैं, ये हाइब्रिड नहीं होती हैं। इसलिए आपने देखा होगा कि हमेशा किताबों में यही चीज़ें लिखी रहती हैं। हाइब्रिड जो चीज़ें आपने जो बाहर जो ब्रांड चल रहे हैं मार्केट में वो नहीं होते हैं, ठीक है। सरसों की बात करें, सरसों एवं तोरिया, तो सरसों की संगम हो गया, type nine, type thirty six, M twenty seven, V fifty four, ये सरसों के किस्में हैं, ठीक है। गन्ना की अगर बात करें तो को डबल वन फोर एट यानी ग्यारह सौ अड़तालीस, को ग्यारह सौ अट्ठावन, ये तो सिंपल है यार, अगर याद करना भी चाहोगे ना फिर भी याद कर लोगे। गन्ना यानी को, को ग्यारह अड़तालीस, ग्यारह अट्ठावन, ग्यारह अड़तालीस, ग्यारह अट्ठावन गन्ना के लिए है। अरहर की बात करें तो बहार बारह सौ अट्ठाईस, बसंत नंबर वन टू थ्री फोर, ये तो और भी सिंपल है। अरहर की बात करें तो बहार वन बारह सौ अट्ठाईस और बसंत नंबर वन टू थ्री फोर। मूंग, मोहनी, ज्वार फोर्टी फाइव, सीला, अब तो याद करी कर लोगे, अब तो मुझे पूरा यकीन है, अब तो याद हो ही जाएगा, क्योंकि देखो इसके नाम देखो ना, मोहिनी, सीला, अमृत, पंत, अच्छे नाम है ना सभी, जवाहर फोर्टी फाइव, तो ये किसके हैं? ये मूंग के हैं। तो ये जो कुछ प्रमुख फसलें हैं जिनकी किस्मों के बारे में मैंने आपसे चर्चा करी है। बहुत सारी चीज़ें हैं वो एक वीडियो में मेंशन करना आ, सही नहीं है, क्योंकि वीडियो जब लेंथी होती है ना तो फिर ऊबने भी लगते हैं। छोटी छोटी चीज़ें पढ़ते रहिए और धीरे धीरे पढ़ते रहिए। क्या होता है ना, जब धीरे धीरे चीज़ें गेन करते हैं ना तो फिर दिमाग में आराम से बैठ भी जाती हैं और बनी भी रहती हैं। और एक साथ ही जब चार चार पाँच पाँच घंटे की वीडियो पढ़ेंगे, चार चार पाँच पाँच घंटे एक साथ पढ़ाई करेंगे, तो वो चीज़ें फिर निकल भी जाती हैं। तो आई थिंक आज के लिए मेरे हिसाब से चीज़ें इतनी हैं, इस वीडियो में चीज़ें इतनी ही हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी वो मुझे ज़रूर बताइएगा। जाने से पहले एक इन्फॉर्मेशन और लेते जाइएगा। एसएससी का सर्वोत्तम बैच जो कि लाइव क्लास में भी बताता हूँ मैं, या और ये बहुत अच्छा बैच है, पीडीएफ नोट से लेकर mock test, live interaction classes, बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। और आप किसी भी कोर्स पर अगर मेरा कोड अप्लाई करेंगे प्रशांत टेन नाम, प्रशांत टेन नाम से, दस परसेंट का डिस्काउंट आपको सभी बैचेस पर मिलेगा। अगर एनडीए की बात करें तो एनडीए भी उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये में है, जो कि बैच शुरू हो रहा है हमारा पाँच फरवरी से। ज्वाइन कर सकते हैं आप, किसी छोटे भाई बहन को ज्वाइन करा सकते हैं। यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं, वही चीज़ आ गई। लेखपाल के लिए जो बैच है मात्र तेरह सौ निन्यानवे रुपये का है। अठारह जनवरी से हालांकि शुरू हो चुका है, लेकिन इसमें एंट्री पॉइंट है, अगर आप बीच में एडमिशन लेते हैं आपको सारी चीज़ें शुरू से कराई जाएंगी। इसमें live interaction classes, free mock test, PDF notes, बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। वहीं यूपी कांस्टेबल के लिए भी बैच है भैया हमारे पास, जो कि मात्र तेरह सौ निन्यानवे रुपये का है। इसमें भी वही लाइव इंटरेक्शन क्लासेस से लेकर बहुत सारी चीज़ें फ्री में आपको मिलेंगी। ठीक, अगर कुछ भी नहीं है आपके पास तो आप सफलता ऐप डाउनलोड करिए, क्योंकि सफलता ऐप पर बहुत सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। वहाँ आपसे कोई पैसा नहीं लिया जा रहा है। क्योंकि हमारा पैसा क्यों नहीं ले रहे हैं? क्योंकि हमारा मोटो है साथ रहेंगे आपकी सक्सेस तक। इसीलिए आप सफलता ऐप डाउनलोड कर लीजिए। और बहुत सारी चीज़ें हैं, gramin parivesh की ई बुक भी वहाँ पर आपको अवेलेबल मिल जाएगी। तो इसके लिए आप सफलता ऐप डाउनलोड करिए, प्ले स्टोर पर आ, सफलता ऐप को रेट भी करिए। और ये वीडियो आपको कैसी लगी वो मुझे ज़रूर बताइएगा, जिससे कि मुझे प्रोत्साहन मिले और मुझे लगे कि इस तरह की वीडियो और बनानी चाहिए। तो मैं समय समय पर बीच बीच में इस तरह की वीडियो बनाता रहूँगा, जिससे कि आपको कम समय में ज़्यादा जानकारी और एक सटीक जानकारी मिल जाए। आज के लिए इतना ही रखेंगे, फिर मुलाकात करेंगे आगे आने वाले किसी सेशन में। तब तक के लिए बाय बाय।